हाई फ्रेंड दिस अश्वीनिकुमार वस्ति हो वाचिंग माई यूटूब चैनल अश्वीनिवस्ति आज किस वीडियो में बात करने वाले हैं ट्रॉपल सी अगस्थ एक्जामिनेशन को लेकर क्योंकि बहुत बड़ी अपडेट आ चुकी है ट्रॉपल सी अगस्थ के एक्जामिनेशन को लेकर कि अगस्थ के एक्जामिनेशन कब से कंड़क्ट होंगे और किन-किन जगाओं पर ये एक्जामिनेशन कंड़क्ट होना है उसके बारे में लेकर पूरी इंफॉर्मेशन में आया हूँ इसके साथ साथ अगस्त के admit card कब से download होंगे उनके बारे मैं बात करेंगे इस वीडियो के अंतर कर वीडियो मैं आगे बढ़े हैं उससे प्रवाधा दूँ कि अगर आप मेरे चैनल पहली बार आएं तो मेरे चैनल को आपे सब्सक्राइब करें ताकि आप आसकें मेरी वीडियो सबसे पहले तो हम सबसे बहले बात करते हैं आपके अगस्त examination के बारे में जो उसका एक notification आपके सामने आ चुका है जो कि आपके screen पर visible हो रहा होगा इस notification में साफ तोर पर लिखा गया है कि the August 2021 DLC examination is tentative scheduled from 7th August 2021 onwards यहाँ पर एक word जो tentative सो किया गया है या जोड़ा गया है इसका मतलब साफ है कि अभी confirmation नहीं है कि examination August में conduct होगा tentative का मतलब मतलब साफ है कि यहाँ पर examination conduct होगा यह कोई compulsory नहीं है मगर chances है कि 7th August से examination conduct होने है इसके साफ साथ उनने एक चीज़ और indicate की है candidate of May, June, July 2021 examination cycle belonging to state other than उत्तरपदेश और उत्तरखंड जैसे कि आपको पता है कि जुलाई examination उत्तरपदेश और उत्तरखंड दोनों जगे conduct हुआ था मगर बाकी किसी भी राज्य में यह examination conduct नहीं किया गया था तो अगर साथ तारीक को examination conduct होना start होता है तो बाकी सारे राज्यों में भी इस बार examination conduct होने के chances बढ़ रहे हैं दो तारीक से admit card डाउनलोड़ना प्रारम हो जाएंगे अगर यह examination conduct होते हैं तो ठीक है यह चीज़ है पूरी information ट्रपल सी के regarding अगर आपको ट्रपल सी या ओ लेबल के regarding कोई भी doubt रहता है तो आप comment section के माध्यम से पूछ सकते हैं कमेंड में किया गया हर एक question आपको उसका reply मिलेगा आज नहीं तो कर मिलेगा थोड़ा delay हो सकता है बट reply जरूर मिलेगा इसके साथ साथ अगर वीडियो आपको अच्छे लगी हो और important लगी हो तो आपने friend circle में share करना ना भूले जिसे ज्यादा लोग के पास information पहुँच सके और वो इसका benefit आप आप देख रहें कि मैंने माते पर लगातार पसीना आ रहा है उसका main करण यह है कि हम fan को off करके एक video को बनाते हैं तो इसलिए गर्मी बहुत है मौसम बहुत बहुत गरम है और इसी करण इतना पसीना आता है आप देख रहें कि कितनी मेहनत के बाद एक video में एक होती है तो एक like तो इसके लिए बनता है तो please like जरू करेगा at last में एक करना चाहूँगा thanks for watching my video thank you